संभल लूट का खुलासा मालव अवैद शस्त्र के साथ दो गिरफतार दो फरार संभल में शुकरवार को पुलिस चौकी चौधरी सराय में एक प्रैसवारता के दोरान पुलिस अधिक्षक यमुना प्रसाद ने खुलासा किया खुलासा के दोरान पुलिस टीम, सर्विलांस वा स्वाट टीम की संयुक टीम द्वारा शेत्र में घटित हो रहे चोरी नकाब अंजानी की घटनाओं से संबंदेत अपरादियों को धर पकड़ने के अभियान के तहक खुबिर की सूचना पर अभियुक्त सद्दाम पुत्र स असरफपुर सैजगंज थाना डिडॉली वा पिंकी निवासी मोहला मायापुरी थाना गजरॉला फरार हैं चारों अभियुक्त शातिर अपरादी हैं जिनके विरुद्ध थाना अस्तर पर वा अन्ये स्थानों पर दर्जन मामले दर्ज हैं बताते चलेंगे 31 जन्वरी की रात्री ग्राम मुकर्रब पुर में हाजी जहीर के घर में घुसकर चार लुटेरों ने लूट पाट को अंजाम दिया था गिरफतार अभियुक्तों के पास से 58,000 रुपे पीली और सफेद धातु के आभुशन वा अन्य सामान बरामत किया ग गई थी और उसमें दो अपराधी पकड़े गए हैं एक सब्दाम और विसंवर इनसे गहन पूस्ताच की गई तो पता चला कि ये लोग पहले जेल में बंग थे वहां पे इन दोनों के दोस्ती हो गई थी वहां से बाहर निकल करके ये लोग अपने दो अन्य साथियों के सा पिंकी और अकरम इनके दोन न्य साथी थे उनके साथ मिल करके इस छेत्र की रेकी की और यहां पर परिवार जो गाउं के बाहर रहता था और विदेष में उसके परिवार के लोग रहते थे तो इनको जानकारी हुई कि वहां पर क्योब महिलाये रहती हैं और उनके यहां कारित किया और जोयलरी, कंबल और तमाम सामान और पैसे भी वहां से लूट करके लेके चले गए अब दो ब्यक्तिस में से पकड़े गए हैं विसंभर और सद्दाम, सद्दाम का पूर में भी आपराधी कितिहास रहा है इसमें सोला सो केसेस हैं और विसंभर पे भी आपराधी कितिहास रहा है इन सभी को अभी पकड़के जेल भेजा जा रहा है इनके अने साथियों की तलास की जा रही जल्द से जल्द उनकी विगिर्दारी पने सुझ की है इनके पास से अठ्थावन हजार रुपए जो एलरी भारी मात्रा में और तमंचे और इनकी जो कार फोर्ड एक इनके जो यूज किया था इन लोगों ने वो भी मिली है और यह सारे सामान कंबल और अनिपीली दहातू जो मिली है वो सारे सामाने कठा करके और रियाल जो इसमें 25,000 रुपए का रियाल जो था वो भी मिला है जो लूट कर ले गए थे अब वो सारे सामान बरामद हुए हैं उसको तस्दीक भी कराये गया है